हेलो गाइस, तो आज हम बनाएंगे आलू masala bati, जो खाने में बेहद ही टेस्टी लगती है और बनाना ना बेहद आसान है। आप इसे ओवन में बना सकते हैं, चाहें तो कुकर या कढ़ाई में भी बना सकते हैं। खाने में बेहद टेस्टी और बनाना बेहद आसान। एक बार बना ली ना तो बार बार बनाएंगे। आइए रेसिपी शुरू करते हैं, जिसके लिए दो कप ले लें गेहूं का आटा। इसमें ऐड कर दे एक चौथाई कप सूजी और सूजी और गेहूं के आटे को मिक्स करने के बाद उसमें ऐड कर दे थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें, ज़रूर ऐड करें। नेक्स्ट इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून नमक। तो नमक यहाँ मैंने हाफ टी स्पून ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और एक टीस्पून बेकिंग सोडा मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब क्या करना है, बस इसे अच्छे से इस तरह से ना हमें मिक्स कर लेना है। बढ़िया से मिक्स कर लेने के बाद इसमें ऐड कर देंगे हम घी। तो घी मैं यहाँ पे ना आपको चम्मच से ऐड करके दिखाऊंगी फ्रेंड्स। इसमें घी ही ऐड करें, ऑयल का यूज़ ना करें। घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। देखिए तीन से साढ़े तीन चम्मच जो है ना मैंने घी के ऐड कर दिए हैं और ये पूरी तरह से जमा हुआ घी भी नहीं है और पूरी तरह से मेल्टेड घी भी नहीं है। अब क्या करना है, इसे अपने हाथों से ना बढ़िया से इस तरह से हमें रब कर लेना है, जैसे कि मोयन लगाया जाता है। अगर मुट्ठी बन जाए यानी कि मोयन परफेक्ट है, ना बंधे तो थोड़ा सा घी इसमें और ऐड कर दे। अभी आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से अपने हाथों से ना रब कर रही हूँ और बढ़िया से मोयन जो है वो सेट हो गया है। अब हम इस आटे को लगा लेंगे। तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमें इस आटे को लगा लेना है। तो इसी तरह से ना थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमें आटे को लगा लेना है। और ये ध्यान रखें आटा ना ज़्यादा टाइट हो ना ज़्यादा लूज़ हो, बिल्कुल नॉर्मल हम इस आटे को गूंदना है। तो इसी तरह से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके ना हम आटे को गूंद लेंगे। कभी भी कोई भी आटा गूंदे ना फ्रेंड्स तो पानी कभी भी एक साथ ऐड ना करें, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएं, आटे की कंसिस्टेंसी को चेक करते जाएं और उसी हिसाब से इसमें पानी ऐड करें। तो देखिए आटा मैंने यहाँ पे लगा लिया है। अब मैं क्या करूँगी ना, इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर साइड पे रख दूंगी ताकि ये बढ़िया से सेट हो जाए। कहते हैं क्योंकि हम बना रहे हैं masala bati, तो उसके लिए मसाला बनेगा, जिसके लिए मैंने गैस पे रख ली है कढ़ाई और उसमें ऐड कर दूंगी मैं ऑयल। आप कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। आप चाहे सरसों का ऑयल, घी भी यूज़ कर सकते हैं, घी में भी ना इसका मसाला रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ एक से दो चम्मच मैंने ऑयल ऐड कर दिया है। अब नेक्स्ट मैं क्या करूँगी, इसमें ऐड कर दूंगी कुछ खड़े मसाले, जिसमें आता है सबसे पहले जीरा। किसी भी ऐसी रेसिपी में जीरे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसी के साथ इसमें जाएगी हरी मिर्ची। तो मिर्ची अगर आप कम खाते हो फ्रेंड्स तो कम ऐड करें, ज़्यादा खाते हो ज़्यादा ऐड कर ले। और थोड़ा सा ग्रेटेड मैंने यहाँ पे अदरक ऐड कर दिया है। अब क्या करना है, इन सबको अच्छे से कर लेना है मिक्स। बढ़िया से मिक्स हो जाए जैसे इसमें ऐड कर देंगे कश्मीरी लाल मिर्च, एक बढ़िया सा कलर आ जाता है इसके इसकी वजह से स्टफिंग के अंदर। तो मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दी है। और अब इसमें जाएगा धनिया पाउडर, तो मैंने एक टीस्पून धनिया पाउडर यहाँ पे ऐड कर दिया है। जब इस तरह से सूखे मसाले हम ऐड कर रहे हो ना तो गैस की फ्लेम को थोड़ा कम कर दे। इसी के साथ इसमें ऐड कर दिया है मैंने गरम मसाला और थोड़ा सा अमचूर। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ ताकि ये जो सूखा मसाला है ये जले ना।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसमें मैं ऐड कर दूंगी उबले हुए आलू जो मैंने मैश करके रख लिए थे। मैंने दो से तीन आलू को ना मैश कर लिया था उबाल कर। इन्हें मैं अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लूँगी। आप इसमें मटर भी ऐड कर सकते हैं चाहें तो, मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किए हैं, आप चाहें तो इसमें मटर भी ऐड कर सकते हैं बॉईल करके। और देखिए हमारी जो स्टफिंग है ना वो बढ़िया से रेडी हो गई है। चाहे तो स्टफिंग को ना अच्छे से आप मैश भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़े थोड़े से पीसेस जब मुंह में आते हैं ना, जैसे कि समोसे में आते हैं, बस उसी तरह से मैंने यहाँ पे इसे रखा है। थोड़ा सा पानी छिड़क दिया है ताकि जो मसाला है वो सारे आलूओं में अच्छे से लग जाए। मसाले को मैंने निकाल लिया है एक प्लेट में, और प्लेट में निकालने के बाद ना इसे मैंने ठंडा करके इस तरह से तरह से ना सारे आलू के हम बॉल्स बना लेंगे। तो देखिए स्टफिंग में आप पनीर की स्टफिंग भी कर सकते हैं तो पनीर bati बन जाएगी। यहाँ पे मैं आलू bati बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे आलू की स्टफिंग इस तरह से रेडी कर ली है और सारे बॉल्स मैं यहाँ पे रेडी कर रही हूँ। फ्रेंड्स, जब भी कभी चटपटा खाने का मन करे ना तो ये रेसिपी हेल्दी तो है ही, क्योंकि गेहूं के आटे से हम इसे बना रहे हैं, साथ के साथ चटपटी भी है, टेस्टी भी है। तो इस रेसिपी को ना आप ज़रूर ट्राई करें। और अब क्या करेंगे, देखिए इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा सा आटा लेंगे, इसकी लोई बनाएंगे और लोई के अंदर इसे स्टफ़ कर देंगे। तो यहाँ पे सारे आटे की ना मैं पहले लोइयाँ बना करके रेडी कर लूँगी। और देखिए आटा हमारा ना एकदम परफेक्टली जो है वो रेडी हो गया है। सारी लोइयाँ बना लेने के बाद एक लोई इस तरह से ले लें, उसे हाथों में रोल करें, प्रेस करें और यहाँ पे ना अब इसकी स्टफिंग कर देंगे। तो स्टफिंग बिल्कुल उसी तरह से करनी है जैसे कि कचौरी को फिल किया जाता है। बस इस तरह से देखिए मैंने इसके अंदर रख दी है ये आलू की स्टफिंग और अंदर को प्रेस करते हुए मैं इसे बाहर से सील कर दूंगी। तो हमारी जो bati है वो एक रेडी हो जाएगी। अच्छे से इसे प्रेस कर देंगे ताकि bati खुले ना। देखिए एकदम परफेक्ट। इसी तरह से सारी बाटियाँ ना मैं यहाँ पे रेडी कर लूँगी। बहुत आसान रेसिपी है फ्रेंड्स, साथ के साथ हेल्दी तो है ही, क्योंकि हम इसमें ना तो ज़्यादा ऑयल का यूज़ करने वाले हैं ना फ्राई का करने वाले हैं, हम इसे बेक करेंगे। और साथ के साथ इसमें हमने गेहूं के आटे का यूज़ किया है। आलू की स्टफिंग की जगह आप पनीर की स्टफिंग इसमें यूज़ कर सकते हैं और बाटियाँ इस तरह से बना करके रेडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार ये रेसिपी ना ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सारी बाटियाँ रेडी कर ली है मैंने। तो अब मैंने क्या किया ना, यहाँ पे मैं इसे लगा दूंगी इस तरह से बेकिंग ट्रे के ऊपर। तो देखिए सारी बाटियाँ ना मैं यहाँ पे बेकिंग ट्रे के ऊपर इस तरह से रख दूंगी। अब क्या करना है, मैंने ओटीजी को ना पहले से ही प्रीहीट कर लिया है 10 मिनट के लिए। तो 230 डिग्री पे मैंने इसे प्रीहीट कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी, ये ट्रे को रख दूंगी ओटीजी के अंदर और इसे बेक कर लूँगी 10 मिनट के लिए 230 डिग्री पे ही। तो फ्रेंड्स मैं इसे थोड़ा हाई टेम्परेचर पे बेक कर रही हूँ, आप चाहें तो 180 डिग्री पे भी इसे बेक कर सकते हैं। तब आप इसका टाइम जो है वो बढ़ा दें, इसे 15 मिनट के लिए आप बेक कर लें।
तो मैंने इसे अब ओटीजी के अंदर डाल दिया है। इसी तरह से आप इसे कढ़ाई में बेक कर सकते हैं, यानी कि कढ़ाई के ऊपर स्टैंड रख दें और उसके ऊपर हम इस तरह से ही कोई थाली के ऊपर बाटी को रख दें और उसे बेक कर लें। तो धीरे धीरे आप देखेंगे कि हमारी जो बाटी है ना वो ऊपर से फटना शुरू हो जाती है। जब ये ऊपर से फटना शुरू हो जाती है ना, ये एक क्लियर इंडिकेशन है कि आपकी बाटी जो है वो बन करके रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स, एक बार आप ये रेसिपी ना ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं आपको मेरी ये जो रेसिपी है ये कैसी लगी। तो 10 मिनट के बाद आइए इसे एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बढ़िया से एक तरफ से पक गई है ना, तो अब मैं क्या करूँगी, इन्हें मैं पलट दूँगी और फिर से 10 मिनट के लिए मैं इसे बेक होने दूंगी। और फिर 10 मिनट के बाद मैं इसे यहाँ पे आपको दिखाती हूँ। देखिए एकदम परफेक्ट हमारी जो बाटी है ना वो पक गई है, ऊपर से इस तरह से फट गई है, यानी कि बाटी परफेक्टली पकी हुई है। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए एकदम परफेक्ट। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप ये masala bati बना करके रेडी कर सकते हैं। कढ़ाई कुकर में कैसे बेक की जाती है वो आप मेरी केक वाली रेसिपीज़ में भी चेक कर सकते हैं, किस तरह से कढ़ाई या कुकर में बेकिंग की जाती है। तो अब इन बाटी को हम डिप कर देंगे घी के अंदर और बस फिर इसे सर्व करेंगे और गर्मा गर्म इसे इंजॉय करेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस, एकदम बढ़िया रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो please like, share, subscribe, comment करना बिल्कुल ना भूलें। और देखिए एकदम परफेक्ट हमारी बाटी पकी है, ये पूरे घी को ना अब्जॉर्ब कर लेती है और घी का इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फ्रेंड्स, आप इसे चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या देखिए ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। देखिए एकदम परफेक्ट, अंदर स्टफिंग एकदम परफेक्ट है, अच्छे तरह से पकी हुई है। तो फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें।